राखी फेस्टिवल आ रहा है तो सोचा भाई के लिए कुछ अच्छी सी राखी बनाते हैं। तो फटाफट मैंने अपने पिटारे में से डिफरेंट कलर के बीड्स निकाले और साथ में हमें चाहिए हाफ कट बीड। मैंने यहाँ पे स्मॉल साइज़ के लिए हैं। बीड्स को अटैच करने के लिए मैंने यहाँ पे थ्रेड एंड ग्लू दोनों का यूज़ किया है। अगर आपके पास थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम है तो आप थ्रेड की हेल्प से भी बीड्स को लगा सकते हैं। तो सर्किल मैंने ड्रॉ कर लिया था, उसके साइड साइड में मैं ग्लू को लगाऊंगी और उसके ऊपर मैंने गोल्डन कलर के बीड्स को अटैच किया है। सर्किल थोड़ा बड़ा है इसीलिए एकदम से परफेक्ट बीड्स नहीं लगेंगे, इसीलिए हमें पहले रफली जो हमारे बीड्स हैं उनको लगाना है, उसके बाद हम फिंगर की हेल्प से बाहर की साइड पुश करके एकदम परफेक्ट सर्किल बनाएंगे। थ्रेड से तो मैंने सर्किल को बना लिया है, अब मैं फिंगर की हेल्प से बीड्स को एडजस्ट करूँगी। तो हमारा जो सर्किल था वो बनके कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट स्टेप के लिए मैंने यहाँ पे लिया है वाइट कलर का सीक्वेंस और उसके ऊपर मैंने लिया है वाइट बीड। सीक्वेंस और वाइट बीड को लगाने के लिए मैंने ऊपर की साइड स्मॉल येलो कलर का बीड लिया है। तो सेंटर का पार्ट बन के हमारा रेडी हो गया है। इसके साइड में हमें गोल्डन कलर के बीड्स लगाने हैं, तो मैं यहाँ पे ग्लू की हेल्प से बीड्स को लगा रही हूँ। थ्रेड के अंदर गोल्डन कलर के बीड्स को इंसर्ट करेंगे और नीचे की साइड ग्लू लगाने के बाद थ्रेड को इस टाइप से रोटेट करेंगे। उसके बाद नीडल को हमें ऊपर से नीचे की साइड ले जाना है तो हमारे बीड्स लग जाएंगे। सेंटर का जो पार्ट है उसके साइड में हमें छोटी छोटी लीफ बनानी है। तो मैंने पैटर्न जो ड्रॉ किया था वो सिक्स लीफ का किया था, लेकिन जब मैं लीफ बना रही थी तो मुझसे फाइव लीफ ही बनी। हैंडमेड jewellery थी इसीलिए डरने की कोई बात नहीं है, हमसे फाइव लीफ बनी तो मैंने उसके अकॉर्डिंग ही पैटर्न बना दिया। उसके अंदर मैंने येलो कलर के बीड्स लगाए हैं। बीड्स लगाने के बाद हमें कुछ इस टाइप का दिखाई देगा। अब जो साइड साइड में स्पेस है हमें उसके अंदर भी बीड्स लगाने हैं। आप चाहो तो थ्रेड की हेल्प से भी लगा सकते हो, लेकिन मैंने ग्लू की हेल्प से उन्हें अटैच किया है। अगर फैब्रिक ग्लू से आपके बीड्स अच्छे से अटैच नहीं हो रहे हैं तो आप बी सेवन थाउजेंड ग्लू का यूज़ कर लेना, वो ग्लू काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। हमें बीड्स को ऊपर से प्रेस करना है और जो एक्स्ट्रा बीड्स हैं उनको इस टाइप से हटा देंगे। तो पिंक कलर के जो बीड्स थे वो मैंने लगा लिए हैं। मैं यहाँ पे pink, blue and baby pink तीन कलर का यूज़ कर रही हूँ। ये वाली राखी बनाना बहुत ही सिंपल है। मैंने हाफ एन आवर में पूरी राखी कंप्लीट कर ली थी, तो आप भी इजीली बना लोगे। मैंने यहाँ पे सेम प्रोसेस रिपीट किया है बीड्स को लगाने के लिए। जिस टाइप से मैंने पिंक बीड लगाए थे वैसे मैंने बाकी के बीड्स भी लगाए हैं। मेरे पास कोई अच्छी कंपनी का माइक नहीं है, इसीलिए मेरी आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं आती है, उसके लिए सॉरी। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर देना, मैं वहाँ पे एक्सप्लेन कर दूँगी। हमारी राखी का जो सेंटर का पार्ट था वो बन के रेडी हो गया है। नेक्स्ट पार्ट में हमें हाफ कट बीड लगाने हैं, तो मैंने साइड में ग्लू लगाया है। उसके बाद मैं एक एक करके वहाँ पे हाफ कट बीड लगाऊंगी। मैं यहाँ पे प्लायर की हेल्प से एक एक करके बीड्स को लगा रही हूँ। आप चाहो तो हाथ से भी बीड्स को लगा लेना, वो बहुत ही ईजीली लग जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती हाथ से भी लगाने में। तो जो बीड्स थे वो मैंने सारे कंप्लीट कर लिए हैं और हमारी राखी कुछ इस टाइप की दिखाई दे रही है। थोड़ी देर हम इसे ड्राई होने के लिए रखेंगे ताकि हमारे जो बीड्स हैं वो अच्छे से अटैच हो जाएं। उसके बाद हम उसे कट कर लेंगे। तो कट मैंने कर लिया है और ये हमें कुछ इस टाइप की दिखाई दे रही है। नेक्स्ट पार्ट के लिए हमें डोरी बनानी है, तो डोरी के लिए मैंने वही तीन कलर लिए हैं जो हमारे बीड्स के कलर थे। तीनों कलर के जो थ्रेड थे उनको मैंने सेम लेंथ में कट किया और लास्ट में एक नॉट बनाई जिसको हमें टेप की हेल्प से अटैच करना है ताकि ये हिले ना। डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से हम डोरी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे सबसे ईजी वे लिया है, जिस टाइप से हम अपनी चोटी बनाते हैं मैंने उसी टाइप से डोरी को बनाया है।
तीनों कलर बहुत ही ब्राइट थे तो बहुत ही सुंदर लग रही थी ये डोरी बनने के बाद। आपको जितनी लंबी डोरी चाहिए आप उसी के अकॉर्डिंग जो थ्रेड है उसकी लेंथ को कट करना। मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देती हूँ, वरना जो हमारी वीडियो है वो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो मैं फटाफट अपनी डोरी को कंप्लीट करती हूँ। तो कंप्लीट करने के बाद हमें कुछ इस टाइप की दिखाई देगी। मुझे तो ये बहुत ही प्रिटी लग रही थी। नेक्स्ट स्टेप के लिए हमारी राखी की बैक साइड में हमें डोरी को अटैच करना है। तो मैंने वहाँ पे ग्लू लगाया, उसके ऊपर डोरी रखी और वहाँ पे उसको प्रेस करके अटैच किया। और लास्ट पार्ट के लिए हमें बैक साइड में फिनिशिंग करनी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे वाइट कॉटन फैब्रिक लिया है, उसको सर्किल में कट करके इसके ऊपर अटैच करूंगी। और हमारी जो राखी है वो बनके रेडी हो गई है। I hope आपको मेरी राखी पसंद आई हो। Thank you for watching my videos. Bye bye, happy Rakhi.